हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई ठीक से चल रही होगी। स्टूडेंट्स, Class 7 की जो बुक है न्यू लॉन्गमैन विस्टास, तो न्यू लॉन्गमैन विस्टास बुक के लगभग history के सभी चैप्टर्स मैंने फिनिश कर दिए थे, लेकिन किसी रीजन से, किसी कारण से जो चैप्टर नंबर 8 है history का, Religious ideas in the medieval period, उसको मैं नहीं पढ़ा पाया था। तो आप में से, जो मेरे सब्सक्राइबर्स में से कई लोगों ने कमेंट किया कि सर क्लास 8 को भी एक्सप्लेन आप कर दीजिए। तो लीजिए, आप लोगों की बात मानते हुए मैं आज इस चैप्टर का एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो वाइट बोर्ड आज थोड़ा सा वो सही नहीं है, फिक्स नहीं है, इसलिए मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करके ये चैप्टर मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। तो आइए इस वाक्य के explanation को शुरू करते हैं। और दोस्तों, मित्रों और स्टूडेंट्स, एक्सप्लेन करने से पहले बस एक ही रिक्वेस्ट है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और ढेर सारा प्यार इस चैनल को दीजिए, क्योंकि आप और मैं एक परिवार हैं। आइए शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम है Religious ideas in the medieval period. Medieval period किसको कहा जाता है? तो समझ लीजिए कि 1200 या 1250 से लेकर के, या 1100 मान लीजिए, 1100 से लेकर के और आपका लगभग 1500 या 1600 तक का समय, 1600 के पहले तो लगभग आप ऐसे कह सकते हैं कि हज़ार, एक हज़ार साल से लेकर के और आप 1599 तक का मोटा मोटी जो समय है, कई इतिहासकार, कई हिस्टोरियंस इसे कई टाइम फ्रेम में दिखाते हैं, ठीक है, 10-20 साल, 30 साल, 40 साल आगे पीछे भी संभव है इसमें। तो मोटा मोटी आप मान के चले कि 1000 ईयर से लेकर के और 1599 तक का जो समय है उसे आप मिडियावल पीरियड कह सकते हैं। तो इस पीरियड में, इस अवस्था में, इस जो है कि समय में धार्मिक विचार कैसे थे या कैसे पनपे, इसके बारे में चैप्टर है। तो आइए हम समझ सकते हैं, इसको पढ़ते हैं। Sufism, Sufism क्या होता है? The term Sufi is derived from the Arabic word suf. तो ये जो टर्म है, ये जो शब्दावली है, ये अरबी शब्द सूफ से, ठीक है, निकाला गया है, विच मीन्स वूल, जिसका मतलब क्या होता है, ऊन होता है। Some scholars are the opinion that word Sufi is derived from the word Safa. और कुछ जो यूरोपियन या कुछ जो विद्वान हैं, उनका मानना यह था कि ये जो वर्ड है सूफी, वो सफ़ा शब्द से निकाला गया है, उसी से बना हुआ है, विच मीन्स प्योरिटी। और सफ़ा का मतलब क्या होता है? शुद्धता, purity. Sufism is a mystic tradition of Islam. Sufism क्या है? तो इस्लाम धर्म का ये एक रहस्यवादी परंपरा है, रहस्यवाद है, ठीक है, स्पिरिचुअलिटी है, ठीक है, ऊपर वाले से कनेक्ट होने का एक जरिया है, एक तरीका है। It was a reform movement within Islam.
ये एक मूवमेंट था, ठीक है, आंदोलन था इस्लाम में, किसके लिए? सुधार के लिए। रिफॉर्म मूवमेंट था, यानी इस्लाम में जो बुराइयाँ थीं या जो भी कमियाँ थीं उनको दूर किया गया Sufism को चला करके। रिफॉर्म का मतलब होता है सुधार करना, सामाजिक सुधार को रिफॉर्म कहते हैं, ठीक है। With an emphasis of love and compassion, प्रेम और दया को बता करके टुवर्ड्स ऑल ह्यूमन बींग्स, सभी मानव जाति, सभी इंसान बराबर हैं, सभी से प्रेम करना चाहिए, सभी पे दया दिखानी चाहिए। ये Sufism का मूल सिद्धांत है। The Sufi rejected the elaborate rituals and codes of conduct prescribed by the Muslims. सूफी लोगों ने मुस्लिम द्वारा जो कोड एंड कंडक्ट था, जो परंपराएं थीं, जो रीति रिवाज था, ठीक है, बादशाहों द्वारा जो चलाया गया था, उसको रिजेक्ट किया, ठीक है, और एक अपना ही अलग अंदाज निकाल लिया प्रभु की भक्ति करने का, अल्लाह को पाने का, अल्लाह को मनाने का, अल्लाह की एक तरह से कह सकते हैं इबादत करना, पूजा करने का एक नया ही सिस्टम उन्होंने अपना लिया। It emphasized on personal devotion and love for God. इसमें क्या था और ये इस नए तरीके में क्या था कि पर्सनल डिवोशन यानी आत्मा का परमात्मा से कनेक्शन, अपने दिल में अपने हृदय में ही खुदा को बसा लेना और अपने आप में ही खुदा को मान लेना, ये चीज़ थी। लव फॉर गॉड, ईश्वर के प्रति जो प्रेम था। सूफी ये समझते थे, मानते थे कि ईश्वर को प्रेम के सहारे जीता जा सकता है, ठीक है। The followers of Sufism followed the Sufi path, और जो Sufism के जो फॉलोअर थे वो क्या करते थे, सूफी पाथ को फॉलो करते थे। तरीका, ठीक है, पाथ का मतलब हो गया तरीका। Under the guidance of पीर, पीर लोग जो होते थे, एक सिद्ध पुरुष आप मान सकते हैं, ठीक है, सिद्ध पुरुष लोगों को पीर कहा जाता था। पीर लोगों ने जो दिशा निर्देश दिया था, जो गाइडेंस दिया था, ये उन्हीं को फॉलो करके, ठीक है, और ईश्वर की भक्ति में लीन हो जाते थे। आगे बढ़ते हैं। द हॉस्पाइस और खानकाह was the centre of activities of Sufi order. खानकाह नाम की एक जगह होती थी, वहीं पे लोग रहा करते थे, पीर वगैरह लोग वहीं पे इबादत करते थे खुदा की और अपने आप को ईश्वर से जोड़ करके रखते थे। It was the place where Pir imparted spiritual trainings, और यही वो जगह होती थी जहाँ पीर बाबा लोग बैठते थे और बैठ करके अपनी जो आध्यात्मिक जो ज्ञान होती थी, स्पिरिचुअल जो नॉलेज होता था, वो लोगों को देते थे, लोगों को समझाते थे, सिखाते थे और ईश्वर को प्राप्त करने का मार्ग भी बताते थे। टू हिज डिसिपल्स और मुरीद्स, और पीर बाबा को जो मानने वाले उनके जो फॉलोअर हुआ करते थे उनको चेला कहा जाता था या उनको मुरीद कहा जाता था।
These khanqah were supported by endowment of charity. और ये जो खानकाह थे वो किससे चला करते थे? तो ये चैरिटी से, दान के पैसों से चला करते थे। The earliest Sufi saint to settle in India was Al Huzuri. सबसे पहले शुरुआती जो संत थे जो आकर के हिंदुस्तान में, इंडिया में सेटल हुए थे, उनका नाम था Al Huzuri. Al Huzuri was the author of Kashf al Mahjub. ठीक है, ये जो है कि खफ्स अल महजूब के लेखक थे। इन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था Kashf al Mahjub, a famous Persian treatise on Sufism. और ये क्या था? तो पर्शियन यानी एक पारसी धर्म हुआ करता था, फारसी धर्म, तो पर्शियन Sufism को ये बताने वाला ये किताब था, सूफी सिलसिला। इसको देख लेते हैं। A number of Sufi silsilas become popular in India during the Sultanate period. जब सल्तनत पीरियड था यानी दिल्ली के सुल्तानों का जब समय था, तो उस समय सूफी के कुछ सिलसिले पॉपुलर हुए थे। सिलसिला मतलब यहाँ संप्रदाय से कह सकते हैं, कम्युनिटी से कह सकते हैं। और the chief among them was Suhrawardi and Chishti silsilas. और उसमें से जो दो प्रमुख फेमस हुए थे वो सुहरावर्दी का सिलसिला था और चिश्ती का सिलसिला था। चिश्ती संप्रदाय के सूफी संत हुआ करते थे और सुहरावर्दी संप्रदाय के सूफी संत हुआ करते थे, जहाँ तक मैं इसको समझ पा रहा हूँ। अब आगे देखते हैं सुहरावर्दी सिलसिला। सिलसिला आप ऐसे समझ सकते हैं कि दो पार्ट हो गए, ठीक है, या दो पंथ हो, दो रास्ते हो गए, या समझ लीजिए दो कम्युनिटीज हो गई। अब यहाँ देख लेते हैं, Suhrawardi silsila was a major order of Sultanate period. सल्तनत पीरियड में सुहरावर्दी का जो सिलसिला था, जो इनका संप्रदाय था, वो मेजर था, प्रमुख था। Its founder in India was Sheikh Bahauddin Zakariya. और इनके इस सिलसिले के जो फाउंडर थे, इस संप्रदाय के जो फाउंडर थे इंडिया में, वो थे, वो कौन थे? वो थे शेख बहाउद्दीन ज़कारिया। ये 1182 से लेकर के 1262 तक इनका जीवन काल रहा, यानी कि 1262 में ये मर गए, 1182 में पैदा हुए थे। One of the oldest khanqah in India, Bharat का सबसे पुराना खानकाह कहाँ बना था? Established by him at Multan. उस समय इनके द्वारा ये किया गया था मुल्तान में। मुल्तान कहाँ है? पंजाब में। कहाँ, कौन सा पंजाब में? इंडिया के पंजाब में नहीं, ये पाकिस्तान के पंजाब में है। आपको मालूम होना चाहिए कि जब इंडिया का बंटवारा हुआ तो राजस्थान बटा, गुजरात बटा और पंजाब बटा था। ठीक है, गुजरात का भी बॉर्डर मिलता है पाकिस्तान से, राजस्थान का भी मिलता है, पंजाब का भी मिलता है और कश्मीर का बॉर्डर मिलता है।
तो ये जो मुल्तान है, ठीक है, वो वहाँ पे वही मुल्तान है जहाँ वीरेंद्र सहवाग ने तेरह शतक पाकिस्तान के खिलाफ मारा था और क्या लाजवाब क्या लाजवाब पारी थी, ठीक है, मज़ा आ गया था क्रिकेट मैच देख करके वो। और वीरेंद्र वीरेंद्र सहवाग का नाम क्या पड़ा था? मुल्तान का सुल्तान। चलिए आगे बढ़ते हैं। During the Sultanate period, Punjab, Sindh and Bengal became three important center of silsilas. तो इन सूफी परंपराओं को प्रचार प्रसार करने में, इनके कम्युनिटीज़ बनने में पंजाब, सिंध और बंगाल ये तीन प्रमुख जगह स्थान थे जहाँ ये बहुत ज़्यादा इनका प्रसार हुआ, बहुत ज़्यादा इनका विस्तार हुआ। अब चिश्ती सिलसिला को देख लेते हैं। Chishti silsila was introduced in India by Khwaja Moinuddin Chishti. और चिश्ती का जो सिलसिला था ये दोनों सूफ़ी को ही बिलोंग करते थे, सूफ़ी धर्म का प्रचार प्रसार करते थे, सूफ़ी शिक्षाओं को देते थे, Sufism क्या है लोगों को बताते थे। तो ये जो थे सूफ़ी जो सिलसिला थे ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा स्थापित किया गया था। He came to India at the time of Ghori, Mohammad Ghori के नेतृत्व में ये उसी के समय भारत आए थे। फाइनली सेटल्ड इन अजमेर, और अजमेर में इन्होंने अपना डेरा जमा लिया। He won the respect of both Muslim and non Muslims. इन्होंने मुस्लिम और नॉन मुस्लिम दोनों के दोनों दोनों का सम्मान पाया, दोनों इनको मानते थे। His tomb at Ajmer became a famous centre of pilgrimage in the later century. उनकी जो मकबरा है अजमेर में वो आने वाले सालों में, बाद के सालों में एक प्रमुख तीर्थ स्थान बन गया। पिलग्रिमेज का मतलब क्या होता है? तीर्थ स्थान बन गया। The Chishti rituals, attitudes and practices made it an essentially Indian silsila. और ये चिश्ती जो सिलसिला था ये प्रमुख रूप से इंडियन सिलसिला इसको माना जाता है और भारतीय तौर तरीके भी इसमें आपके शामिल होते थे। They treated the rich the and poor alike and adopted an attitude of religious tolerance. इन्होंने गरीब अमीर को एक ही बराबर देखा और धार्मिक सहिष्णुता अपनाई, ठीक है, बाकी धर्मों को भी रिस्पेक्ट देते थे और यही चाहिए भी। The non Muslim population in India, non Muslim जो पॉपुलेशन थे, जो मुस्लिम धर्म को नहीं मानते थे, उनके खिलाफ भी ये उदार रहे, ठीक है, यानी उनको बहुत ज़्यादा परेशान या तंग नहीं करते थे। वरना उस समय सल्तनत पीरियड में तो ये आम सिलसिला था कि हिंदू राजा के ऊपर अटैक किया जाता था, उसको हराया जाता था और इसकी प्रजा को इस्लाम स्वीकार कराया जाता था। तलवार के बल पे, गर्दन पे तलवार रख दी जाती थी और कहा जाता था कलमा पढ़ो, ठीक है। लेकिन उस समय भी कुछ ऐसे महान वीर पैदा हुए जिन्होंने इन लोगों को छठी का दूध याद दिलाया और मर गए, लेकिन इस्लाम धर्म स्वीकार नहीं किया। अपने मन से स्वीकार करने की बात अलग है, लेकिन अगर ज़बरदस्ती आपको स्वीकार कराया जाए तो ये अनुचित बात होती है, ये इसको सपोर्ट कोई नहीं करेगा। अगर वो अपने मन से हो जाता है तब तो कोई बात नहीं है, वो तो अपनी अपनी अकीदे की बात है, अपनी अपनी इच्छा की बात है, ठीक है।
The other Sufi silsila were Firdausi, Qadri, Shattari and Qalandari. अन्य जो सूफी सिलसिले थे, सूफीज की जो कम्युनिटी थी, उनमें फिरदौसी था, कादरी सिलसिला था, सत्तारी था और कलंदरी था। आपने गाना सुना होगा दमादम मस्त कलंदर, तो वही बात है, कलंदरी सिलसिला भी यहाँ पे था। ठीक है, अब आ जाइए यहाँ पे फीचर ऑफ Sufism. Sufism के फीचर्स क्या थे, विशेषताएं क्या थी? The Sufis expressed their love towards God through music, poetry and prose. सूफी संत जो हुआ करते थे, ये ईश्वर के प्रति अपनी जो भक्ति दिखाते थे, अल्लाह के प्रति इनका जो इबादत करने का तरीका था, जो प्रेम करने का तरीका था, वो क्या था? म्यूजिक गाते बजाते थे, पोइट्री भजन करते थे, कविताएं करते थे। अब उनकी जबान में तो इसे भजन नहीं कहा जाता था, भजन तो हिंदी वर्ड है। प्रोज कुछ उनके अपने अल्लाह की प्रशंसा में कुछ गाते थे, कुछ गुनगुनाते थे, कुछ कविताएं बनाते थे, ठीक है, वो ये किया करते थे। Sufism was organised into various order of silsilas. Sufism जो था इसको कई कम्युनिटीज़ में बदला गया, जिसको सिलसिला कहा जाता है। और पीर, पीर का मतलब गुरु होता है। Guided and instructed his disciples on the path of Sufism. जो पीर होते थे, जिनको ये गुरु मानते थे अपना, वो इनको गाइड करते थे, इनको बताते थे कि कैसे जीवन जीना है, कैसे अल्लाह का, अल्लाह की इबादत करना है और आगे कैसे जीवन को ले चलना है, Sufism का रास्ता कैसे अपनाना है, इस पर वो बताते थे। और Khanqah was the centre of activities of a Sufi order. सूफी परंपराओं को सीखने के लिए, इबादत करने के लिए खानकाह होती थी, जहाँ पे लोग रहा करते थे और अपना कार्य किया करते थे। It was a place where the Pir imparted spiritual training to his disciples. ये वो जगहें होती थी जहाँ पे पीर लोग अपने चेलों को, अपने शागिर्दों को क्या करते थे, तो स्पिरिचुअलिटी का ज्ञान दिया करते थे। रोल ऑफ Sufism को ले लेते हैं। Sufism played an important role in the society. Sufism ने सोसाइटी में एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा किया। The Chishti saints helped in creating situation in which people belonging to different classes and religious communities could live in harmony. Sufism ने यह प्रयास किया, चिश्ती संप्रदाय ने, कि विभिन्न जातियों के लोग, विभिन्न धर्मों के लोग मिल करके यहाँ पे रहें, विभिन्न संप्रदायों के लोग मिलजुल करके रहें। हारमोनी मतलब होता है मिलजुल कर शांति और सौहार्द के साथ रहें। ठीक। The dargah of Sufi saint became pilgrimage. और सूफी संतों की जो दरगाहें हुआ करते थी, उनके जो मकबरे हुआ करते थे, वो आगे चल करके तीर्थ यात्री, तीर्थ स्थान के रूप में डेवलप हो गए। For all caste and religions, सभी धर्मों और जातियों के लिए ये क्या हो गए, तो एक इबादत की जगह हो गए, एक आदर्श जगहें हो गई। Khanqah also played an economic role. जो खानकाहें होती थी जहाँ पे सूफी संत अपने चेलों को, अपने शागिर्दों को सूफी परंपरा का ज्ञान देते थे, उनको खानकाह कहा जाता था। ये अर्थव्यवस्था की रीढ़ हो गई थी, यानी यहाँ लोग आते थे, दा पैसे दान करते थे, क्योंकि जितने खानकाह थे ये सब दान पे ही चला करते थे। क्यों दान पे चला करते थे? क्योंकि कभी-कभी मुस्लिम सम्राट इन्हें पैसे नहीं देते थे, क्योंकि ये मुस्लिम परंपरा से अलग होकर के भजन द्वारा, पोएट्री द्वारा, प्रोज द्वारा ईश्वर अल्लाह को प्राप्त करना चाहते थे। इनका प्राप्त करने का तरीका अलग था, ठीक है। ये प्रभु अपने ये अपने अल्लाह से प्रेम करते थे और प्रेमी प्रेमिका का यहाँ पे सामंजस्य होता था, यहाँ भाव होता था, ठीक है। बहुत से सूफी जब आप गीत सुनेंगे तो उसमें खुदा को अपने महबूब के रूप में भी संतों ने माना है और वही परंपरा, वही भाव साम्य इनका रहा करता था। Some of them undertook the cultivation of wastelands. और बहुत से खानकाह खानकाह क्या करते थे, उनका जो खर्चा कहाँ से निकलता था, तो उनको जागीरें दी जाती थी, ज़मीनें दे दी जाती थी, वहाँ जो भी खेती किसानी होती थी उसका लगान इनको आता रहता था। Others were involve in the construction of buildings. दूसरे जो है कि लोग बिल्डिंगें बनाने में और कंस्ट्रक्ट करने में उन्होंने लगाया अपना पैसा। Both of religious character and public utility. और कुछ रिलीजियस कैरेक्टर बनाने में, ये खानकाहें बनाने में, और पब्लिक यूटिलिटी मतलब कि लोगों के द्वारा जो सामान यूज़ किया जाता है, जैसे धर्मशाला वगैरह बनवाने में भी था यहाँ पे। दे ऑल्सो प्लांटेड गार्डन्स, उन्होंने बागीचे भी लगाए, पेड़ पौधे भी लगाए। The institutions of Khanqah played an important role in the process of urbanization. और खानकाहें जो थीं उन्होंने अर्बनाइजेशन यानी कि शहरीकरण करने में, शहर बसाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। The annual Urs, the festival, Urs मतलब क्या होता है? मेला आप इसे कह सकते हैं, जुलूस आप इसे कह सकते हैं। तो हर साल जो है कि ये उर्स चलाते थे, उर्स लगाते थे, मेला लगाते थे त्यौहार की तरह, ठीक है। और उर्स जब हो जाता था, ठीक है, the festival of commemorating the death of spiritual masters, तो अपने जो आध्यात्मिक गुरु इनके होते थे, जब वो मर जाते थे तो उनकी याद में ये करते रहते थे, परंपरा बना लिए थे अपना ये। उर्स में बहुत सारे लोग जमा होते थे। Commerce and production of local handicraft, उसमें जो लोकल हैंडीक्राफ्ट होता था, यानी लोगों के जो हाथों द्वारा जो बनाया गया सामान होता था वो उस मेले में बिकता था और अच्छी खासी कमाई इससे हुआ करती थी, ठीक है। ये चैप्टर थोड़ा सा लंबा है तो मैं चाहूँगा कि इस चैप्टर को मैं एक नहीं दो वीडियोस में बनाऊँ। जल्द ही आपके सामने इसका दूसरा वीडियो आएगा। इस वीडियो को आप बहुत ज़्यादा प्यार दीजिए, 500 लाइक का टारगेट मैं पहली बार रख रहा हूँ इस वीडियो पे, भरपूर आप प्यार दीजिए। मैं बहुत जल्द इसका दूसरा पार्ट भी आपके सामने शेयर करूँगा। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खेलते रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए और जय हिंद।